हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 6.5 का क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं क्या है। Show that the semi vertical angle of right circular cone of given surface area and maximum volume is sine inverse one by three. यहाँ पे क्या कहा है कि हमारा जो सेमी वर्टिकल एंगल है उसको तो हमें साइन इनवर्स वन बाई थ्री के इक्वल प्रूव करना है। दूसरी चीज क्या कही है उसने, गिवन सरफेस एरिया, मतलब सरफेस एरिया हमारा कांस्टेंट है, एंड मैक्सिमम वॉल्यूम, और वॉल्यूम को उसने क्या करना है यहाँ पे मैक्सिमाइज करना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से समझना क्योंकि इसके अंदर थोड़ी सी वैल्यू जो है हमारी ज्यादा कन्वर्जन होंगी। देखो ध्यान से, हमारे पास ये कोन हो गया, ये हमारे पास हाइट होगी, ये स्लांट हाइट होगी, ये रेडियस हो गया, ये हमारा क्या हो गया, सेमी वर्टिकल एंगल हो गया थीटा। ठीक है, अब यहां पे हमें क्या करना है, जो भी चीजें हमने ली हैं उनको हम पहले एक बार राइट डाउन कर लेंगे। आर क्या है हमारा, radius, R is radius, L is slant height, slant height, ये चीजें लिखनी बहुत जरूरी है क्योंकि ये हमने वेरिएबल लिए हैं। एच क्या है, हाइट, एच इज हाइट, और S is surface area of cone, ये हमने लिए हैं। वॉल्यूम को मैक्सिमाइज करना है तो लेट, यहां पे लेट लिखेंगे, V is volume of cone, volume of cone. तो ये हमारा क्या हो गया, वॉल्यूम हो गया। ये बातें क्लियर हो गई यहाँ पे सारी की सारी वैल्यू जो भी हमने लेनी थी। अब यहाँ पे एक और चीज रहेगी, theta is semi vertical angle, is semi vertical angle, semi vertical angle. यहां पे अब कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि सारी की सारी वैल्यूज जो हमने जो भी वेरिएबल लिए हैं वो हमने राइट डाउन कर लिए। अब उससे आगे देखो, उसने गिवन सरफेस एरिया कहा है, तो सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, surface area is equal to pi R L और प्लस में पाई आर स्क्वायर। अब ये गिवन दे रखा है तो इसका मतलब सरफेस एरिया हमने क्या लेके चलना है बच्चों, कांस्टेंट लेके चलना है। अब यहां से हम किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, इजिली एल की निकाल सकते हैं। कैसे, पाई आर स्क्वायर को इस तरफ ले आओ, S minus pi R square is equal to pi R L, और एल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, S minus pi R square upon में pi R is equal to L के। एल की वैल्यू आ गई मेरे पास S minus pi R square upon में पाई आर के इक्वल। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब बात करते हैं यहां पे वॉल्यूम ऑफ द कोन जो है हमें वो क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है, मैक्सिमम वॉल्यूम शो करना है। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला देखो हमारा क्या होता है, volume of cone, volume of cone V is equal to one by three pi R square H. अब बच्चों देखो ध्यान से, यहां पे हमारे पास एक तो आर वेरिएबल है, एक एच वेरिएबल है, दो दो वेरिएबल हैं, और हमारे पास तो यहां पे एल की वैल्यू है, तो हम कैसे पुट करें। हमें पता है एल का आर के साथ रिलेशन होता है और एच के साथ भी रिलेशन होता है, तो क्यों ना मैं यहां पे वैल्यू निकाल लूं एच की। तो यहां पे ध्यान से देखो, we know L square is equal to किसके होता है हमारा, R square, L square is equal to R square plus H square.
हमने एच की वैल्यू निकालनी है तो H square is equal to किसके हो जाएगा, L square minus R square, और एच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, under root L square minus R square के। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं। वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या हो गया, one by three pi R square under root L square minus R square. अब यहां पे रह गया हमारे पास एल आ गया वेरिएबल। अब एल को एलिमिनेट हम इससे कर सकते हैं, एल की वैल्यू और यहां पे पुट कर लेते हैं। तो वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या आ गया, one by three pi R square under root L की वैल्यू क्या आ जाएगी, इसका स्क्वायर करना पड़ेगा तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये ध्यान से देखो, S minus pi R square का स्क्वायर और अपॉन में पाई स्क्वायर आर स्क्वायर और माइनस में ये आर स्क्वायर, इसके अपॉन में वन मान लेते हैं। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, ध्यान से करना है। Volume is equal to one by three pi R square under root, यहां पे एलसीएम कितना आएगा, पाई स्क्वायर आर स्क्वायर, ये ऐसे के ऐसे रहेगा, S minus pi R square का स्क्वायर और माइनस में यहां पे pi R square R square की आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, यहां पे ये आ गया मेरा पाई स्क्वायर आर की पावर फोर। देखो pi square as it is, R square R square क्या हो जाएगा, आर की पावर फोर। अब इसको क्या लिख सकता हूं मैं, थोड़ा सा ध्यान से देखना, one by three pi R square, ये नीचे pi square R square root से बाहर जाएगा तो नीचे क्या हो जाएगा, पाई आर अंडर रूट, ये वाली टर्म देखना, S minus pi R square का स्क्वायर और जो ये पाई स्क्वायर आर की पावर फोर है इसको क्या लिख सकता हूं मैं, माइनस पाई आर स्क्वायर का स्क्वायर लिखा जा सकता है या नहीं। बस ये चीज समझनी है, पाई स्क्वायर आर की पावर फोर को क्या लिख सकते हैं, पाई आर स्क्वायर का स्क्वायर। इसको मैं ए मान लू, इसको बी मान लू, तो A square minus B square बन रहा है या नहीं बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है। तो इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या आ गया, यहाँ पे पाई से पाई कैंसिल, एक आर से एक आर कैंसिल, तो R by three under root यहाँ पे S minus pi R square minus pi R square और दूसरा क्या बन जाएगा, S minus pi R square plus pi R square. A square minus B square का हमने यहाँ पे क्या कर दिया, फॉर्मूला अप्लाई कर दिया। ये पाई आर स्क्वायर से ये कट गया हमारा, और यहाँ पे वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या आ गया, R by three under root S minus two pi R square और यहां पे इंटू में क्या रह जाएगा हमारा एस। ये आ गया वॉल्यूम, ठीक है। सरफेस एरिया तो हमारा कांस्टेंट है, बाकी एक वेरिएबल के अंदर आ गई टर्म। यही चीज हमारी यहां पे मुश्किल थी इस क्वेश्चन के अंदर। अब यहां पे क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड कर लो, स्क्वायरिंग बोथ साइड, थोड़ा सिंपल हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, V square is equal to यहां पे आर स्क्वायर बाय थ्री का स्क्वायर नाइन और यहां पे S into S minus two pi R square.
वॉल्यूम आ गया। अब इसका क्या करेंगे, डेरिवेटिव। इसको क्या कर लो, किसी फंक्शन के इक्वल मान लो, f x equal to r square by nine into s into s minus two pi r square. इसका डेरिवेटिव लेंगे नेक्स्ट पेज पे। अब हमारे पास ये फंक्शन आ चुका है, इसका डेरिवेटिव निकालना है तो क्या करेंगे, एक बार सारी टर्म को अंदर मल्टीप्लीकेशन करके सिंपल फंक्शन बना लेंगे। एफ एक्स इक्वल टू इसके साथ करेंगे तो s square r square by nine minus में इसके साथ करेंगे तो क्या हो जाएगा, s r square by nine की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या आ गया मेरे पास, टू एस पाई आर की पावर फोर बाय नाइन। सिंपल हो गया। अब इसका डेरिवेटिव इजिली कर सकते हो विद रिस्पेक्ट टू एक्स और विद रिस्पेक्ट टू आर करेंगे। F dash x is equal to क्या आ जाएगा यहाँ पे, ये आ गया मेरे पास two s square r by nine minus में ये फोर आगे आएगा, फोर टू जा एट एस पाई आर की पावर थ्री बाय नाइन। ये आ गया मेरे पास एफ डैश एक्स आ गया। अब हमें क्या करना है, इसको इक्वेट टू जीरो करना है। F dash x equal to zero, तो मेरे पास क्या आ गया, two s square r by nine is equal to, ये राइट साइड जाएगा तो eight s pi r cube by nine. Nine से नाइन कट गया हमारा, और क्या कैंसिल आउट हो रहा है, एक एस से एक एस कैंसिल हो गया, एक आर से एक ये स्क्वायर रह गया हमारा, और टू वन जा टू, टू फोर जा एट। तो मेरे पास यहाँ पे एस इज इक्वल टू किसके आ गया बच्चों, ये आ गया फोर पाई आर स्क्वायर के। एस किसके इक्वल आ गया मेरा, फोर पाई आर स्क्वायर के। तो जो सरफेस एरिया है वो मेरा S is equal to four pi r square equal आ गया। अब यहाँ पे इसका डबल डेरिवेटिव भी चाहिए, तो पहले एक बार डबल डेरिवेटिव भी निकाल लेते हैं। डबल डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, ये हमारा एफ डैश एक्स था, इसका एफ डबल डैश एक्स देखते हैं क्या आएगा। आर के रिस्पेक्ट में two s square by nine minus यहाँ पे क्या हो जाएगा, eight s pi r cube का करेंगे तो three r square by nine, three three जा नाइन हो गया। तो मेरे पास वैल्यू क्या आ गई, f double dash x is equal to two s square by nine minus में eight s pi r square by three. ये वैल्यू आ गई हमारे पास, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एफ डबल डैश एक्स हमारे पास आ चुका। अब देखो हमें क्या निकालना है, इसको यूज बाद में है डबल डेरिवेटिव का, वो तो मैक्सिमाइज मिनिमाइज के लिए यूज होता है। एस की वैल्यू आ गई मेरे पास four I, four pi r square. अब हमें क्या निकालना था, हमें sine theta is equal to किसके प्रूव करना था, साइन इनवर्स वन बाई थ्री के। उससे पहले हमें क्या चाहिए, आर और एल की वैल्यू चाहिए, तभी हम कर सकते हैं। अब ध्यान से देखो, एस इज इक्वल टू क्या था हमारा, फोर पाई आर स्क्वायर आया है, और वैसे एस का फॉर्मूला क्या होता है सरफेस एरिया का, पाई आर एल प्लस में pi r square is equal to four pi r square.
पाई आर स्क्वायर को उस तरफ ले जाओ, pi r L is equal to क्या हो जाएगा, 4 pi r square minus pi r square. तो pi r L is equal to किसके आ गया यहाँ पे, 3 पाई आर स्क्वायर के। और यहाँ पे पाई से पाई कैंसिल हो गया, एक आर से एक आर कैंसिल हो गया। L by R is equal to किसके आ गया मेरा, L by R, L by R आ गया मेरा 3 के इक्वल। या फिर आर बाई एल देखूं मैं तो इसका रेसिप्रोकल ले लेंगे 1/3। ये दो वैल्यू आ गई आपके पास। अब यहां पे आ जाओ अपने क्वेश्चन के अंदर, इसमें ये मान लो ए पॉइंट, ये मान लिया बी पॉइंट, ये मान लिया सी पॉइंट। तो in triangle ABC, in triangle ABC sine theta किसके इक्वल होगा, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, क्या होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर क्या है, ये 90 डिग्री, इसके सामने क्या है एल, अपॉन में हाइपोटेन्यूज, सॉरी क्या होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर क्या है हमारा, थीटा के सामने आर है, हाइपोटेन्यूज एल है, तो ये क्या हो जाएगा आर बाय एल। और आर बाय एल की वैल्यू क्या निकाल लिया आपने, 1/3। तो यहां पे क्या हो गया sine theta is equal to 1/3 और थीटा इज इक्वल टू क्या आ गया साइन इनवर्स 1/3। ये चीज प्रूव करनी थी, होगी प्रूव, कोई दिक्कत नहीं है। अब रह गया हमारा वॉल्यूम को मैक्सिमाइज करना, वो इस डबल डेरिवेटिव से निकलेगा हमारा। अब डबल डेरिवेटिव देखो हमारे पास क्या आया है, two S square by nine minus eight S pi r square by three. ये तो हमारा कांस्टेंट है, सरफेस एरिया कांस्टेंट था, ये भी कांस्टेंट टर्म होगी। तो यहां पे आर की वैल्यू अगर हम चेंज करेंगे तो ये नेगेटिव है, तो हमारा एफ डबल डैश एक्स क्या होगा हमारा, जो होगा नेगेटिव होगा, मतलब less than zero. So volume is maximum, volume is maximum when हमारा पॉइंट क्या निकला था, s इक्वल टू क्या हो, 4 पाई आर स्क्वायर हो। जब हमारा surface area 4 pi r square होगा तो हमारा वॉल्यूम क्या होगा, कोन का मैक्सिमम होगा। ये चीज हमने दिखानी थी। समझ में आ गई बात? थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है, इतने आसान क्वेश्चन नहीं होते कि बच्चा एक बार में ही समझ ले। मैं भी मानता हूं इस चीज को, चिंता मत करो, कहीं ये सोचो सर एक बार में समझ में नहीं आया, 50% आया, 30% आया, 20% आया, दो बार समझोगे तीन बार में आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्या करना है कैसे करना है। पहले जो भी गिवन चीज हो उससे वेरिएबल की वैल्यू निकालो और जिसको मैक्सिमाइज मिनिमाइज करना है उसके अंदर पुट करो, उसका सिंगल डेरिवेटिव निकालो, उसको जीरो के इक्वल पुट करना है, फिर वहां से आपका पॉइंट निकल जाएगा। डबल डेरिवेटिव से आपका लेस देन और ग्रेटर देन आ रहा है तो वो मैक्सिमाइज मिनिमाइज शो करेगा, और जो भी आपका फॉर्मूला बन रहा था उससे हम क्या करेंगे, अपना कोई भी चीज एक्स्ट्रा प्रूव करनी है वो कर लेंगे। समझ में आ गई बात? अब क्लियर है? कोई दिक्कत हो तो मुझसे पूछ लेना, मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा। Thank you students for watching nexa classes video.